हेलो दोस्तो वेलकम बेक टू माई यूटूब चैनल टेक्निकल नर्वार तो दोस्तो आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं सवमी के एक निव अपकमिंग स्मार्टपोन रेड्मी नोट 10 के बारे में जो की चैना की एक बेवसाइट पल और लेडी लिस्ट हो चुका है जिससे की दोस्तो इसकी कापी सारी लिक्स सामने आ चुकी हैं और इसी के साथ इंडियन मार्केट में माईक्रो मैक्स ने कमबेक कर लिया हैं इन चाइनीज कंपनी इसको भीट करने के लिए तो दोस्तो वीडियो बहुती इंट्रेस्टिंग होने वाली ऐसो वीडियो में एंड तक बने रही है तो चलिए दोस्तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तो वीडियो में आगे बनने से पहले आप से एक चोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी अगर आपने इस وीडियो को लाइक नहीं किया है तो पटापट से लाइक कर दीजी और साथ ही चेनल को सबस्क्राइब करके अपने चोटे भाई को सपोर्ट भी कर दीजिए तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं spawn के processor के बारे में तो इसके अंदर आपको MediaTek Dimensity 800U का एक powerful chipset देखने को मिलेगा जो की PUBG connectivity को support करता है और ये smartphone out of the box Android 11 पर आने वाला है जो की MIUI 11 पर run करेगा बहीं पर display की बात करें तो इसके अंदर आपको 6.53 इंच की full HD plus IPS LCD display panel देखने को मिलने वाला है डिस्प्ले पर आपको पंचॉल का design देखने को मिलेगा और इसी के साथ डिस्प्ले की quality को और भी वैतरीन बनाने के लिए 120 अर्च का high refresh rate का support भी देखने को मिल सकता है साथ ही यहाँ पर आपको side mounted fingerprint sensor का support भी देखने को मिल जाएगा महीं पर अब बात करते हैं इस phone की battery के वारे में तो इसके अंदर आपको 5000 mh की एक powerful battery देखने को मिलेगी जो की 30 watt के super part charging के साथ आएगी और इंदा box आपको 30 watt का part charger भी मिल जाएगा तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस phone के camera's के वारे में तो इसके अंदर आपको quad camera setup देखने को मिलेगा जिसका primary sensor होगा 108 megapixel का जिसमें sony का sensor यूज किया गया है और इसी के साथ एक ultra wide angle lens एक depth sensor एंड एक micro lens भी देखने को मिल जाएगा और इस phone के अंदर आपको type C port एंड 3.5 mm का audio jack एंड face unlock जैसे feature भी देखने को मिलेंगे और ये smartphone दो RAM variant के साथ आने वाला है 4GV 60, 4GV and 6GV 128 GB तो चलिए दोस्तो आप finally बात कर लेते हैं इस phone की pricing और launch date के बारे में तो दोस्तो इस phone का base variant आपको 17-20,000 रुपे की price range पर Indian market में देखने को मिल सकता है और ये smartphone नवंबर के last तक Indian market में देखने को मिलने वाला है तो आई होब दोस्तो आपको इस वीडियो बहुती interesting and amazing लगी होगी तो प्लीज आपने अभी तक इस वीडियो को like नहीं किया तो पटापट से like कर दीजिए और साथी चैनल को subscribe करके bell notification को भी on कर लीजिए तो दोस्तो हम मिलते हैं आपको next वीडियो में तव तक के लिए keep smile keep supporting